देखिए, आपको ये बात मालूम होगा कि दिव्यांगों को इलेक्ट्रिक साइकिल खरीदने के लिए दस हज़ार रुपये दिए जाने वाले थे। यानी कि उसकी हम आपको उस समय वीडियो बना करके बताए थे कि अब दिव्यांगों को इलेक्ट्रिक साइकिल खरीदने के लिए दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। हम आपको उस समय बताए थे कि इसका ऑनलाइन आवेदन बहुत ही जल्द आने वाला है। तो फाइनली अभी क्या है कि उसका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गया और आपको कैसे करना है वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको कुछ डॉक्यूमेंट को सुधार लेना है और साथ ही और भी सारी बातें कही गई है। हम आपको जो पीछे के वीडियो में बताए थे उसमें तीन शर्त को बताया गया था कि दिव्यांग है तो आपको इलेक्ट्रिक साइकिल दिए जाएंगे, लेकिन दिव्यांग होने पर भी तीन शर्त को बताया गया था कि अगर आप उस तीन शर्त को पालन करते हैं तो आपको यहाँ पर इलेक्ट्रिक साइकिल दिए जाएंगे, वरना आपको इलेक्ट्रिक साइकिल नहीं दिए जाएंगे। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के देख लेंगे, या तो अभी यहाँ पर आई बटन में लिंक मतलब कि एक शो होगा, उस पर क्लिक करके जाकर के देख सकते हैं। तो पहले आप क्या कीजिए कि आपको कुछ डॉक्यूमेंट को सुधार लेना है, वो भी आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इसमें सारी बातें कही गई है कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट को सुधारना है और साथ ही साथ शर्त को भी बताया गया है, बहुत सारी बातें इसमें बताया गया। तो आपको क्या करना है कि इसे सिर्फ और सिर्फ सुन लेना है, गूगल ट्रांसलेट के थ्रू आपको इसके बाद सुन लेना है। उसके बाद हम आपको और भी सारी बातें बताएंगे। तो सिर्फ और सिर्फ आप इसे सुनिए।
दिव्यांगों को बैटरी चालित ट्राईसाइकिल के लिए आठ से होगा ऑनलाइन आवेदन। पटना, बिहार के दिव्यांगों को प्रति वर्ष दस हजार बैटरी चालित ट्राईसाइकिल दी जाएगी। इसके लिए आठ जुलाई से आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी, जिसके तहत आवेदक समाज कल्याण विभाग के वेबसाइट पर अपलोड पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करते समय अभ्यर्थियों का पहचान प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, दिव्यांग प्रमाण पत्र, जाति और निवास प्रमाण, आयु प्रमाण की आवश्यकता होगी, जो आवेदन के समय पोर्टल के माध्यम से अपलोड किया जा सके। इसके साथ ही केवल वे ही अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं जो कम से कम 40 फीसदी तक दिव्यांग हो और उनकी न्यूनतम आयु 18 वर्ष हो। बैटरी चालित ट्राईसाइकिल मेरिट के आधार पर वितरित किया जाएगा। इसके साथ ही अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के साथ ही सामान्य के लिए अलग अलग अंक निर्धारित किया गया। इसके साथ ही केवल वे ही अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जिनका स्कूल, कॉलेज, कार्यालय, बाजार घर से तीन किलोमीटर से दूर हो, साथ ही उनकी आय दो लाख रुपए से कम हो। आवेदन के बाद चयनित अभ्यर्थी दस वर्ष तक फिर से आवेदन नहीं कर सकते हैं। इस दौरान बैटरी चालित साइकिल की देखभाल और रिपेयरिंग की जिम्मेदारी आवेदकों की होगी।
देखिए, अब इसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो 8 जुलाई यानी आज से होने वाला है। तो इसका ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है वो आपको क्या करना है कि पास के जाकर के साइबर जो होता है, पास के जाकर जहां आधार कार्ड, पैन कार्ड ये सब बनता है, वहां पर जाकर के आप ऑनलाइन आवेदन करवा लेंगे, ज़्यादा अच्छा होगा। देखिए, मोबाइल से भी होता है और हमारे पास डाटा भी नहीं, यानी कि अगल बगल में कोई भी दिव्यांग नहीं है ना, तो हमारे पास डाटा अगर होता तो हम आपको करके दिखाते, लेकिन ज़्यादा अच्छा होगा कि पास के जाकर के साइबर क्राइम जहाँ पर जो साइबर कैंप होता है, जिसे हम साइबर कैंप बोलते हैं, वहाँ पर आधार कार्ड, पैन कार्ड ये सब जहाँ पर बनता है, वहाँ पर जाकर के आप उनसे इसके बारे में बात कीजिएगा और उनसे कहिएगा कि हम इसमें मतलब कि रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, ऑनलाइन करवाना चाहते हैं, तो वह लोग वहाँ पर क्या कर देंगे, आवेदन कर देंगे, कुछ पैसे लेंगे लेकिन आपका आवेदन हो जाएगा। तो वहां से करवाएंगे, ज़्यादा अच्छा होगा, डॉक्यूमेंट वगैरह सब कुछ आपका अच्छा से फील होगा। उम्मीद है कि ये सब बातें आपको समझ में आई होगी। तो मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।